नमस्कार, आदाब, मैं सुशील। दोस्तों, स्वाहा होने वाली है godi media. साहब की चौखट पर हर मीडिया मालिक घिघिया रहा है, रेंग रहा है। सड़कों पर घेरे जा रहे हैं रिपोर्टर्स और Anchors. गुस्ताखी माफ, हमारी दुकान चला दीजिए। साहब अरुण पुरी मालिक हैं आज तक के, इंडिया टुडे ग्रुप के। वादा करता हूँ रिपब्लिक नेटवर्क आपकी सोच के साथ। अर्नब गोस्वामी मालिक हैं रिपब्लिक नेटवर्क के। राशिद हुसैन हमारा पत्रकार नहीं, भास्कर एक अखबार है, उसने कहा राशिद हुसैन हमारा पत्रकार नहीं। बताएंगे इसके मायने क्या है। दोस्तों, आप कहेंगे कि हम मीडिया को दुकान क्यों कह रहे हैं। दरअसल मीडिया को दुकान हम नहीं, खुद पत्रकारिता को जीने वाला शख्स अब अपने चैनल को खुद ही दुकान कह रहा है। पत्रकारिता करने वाला शख्स इस दौर में सत्ता से सवाल करना भले ही छोड़ दिया हो, तथ्यों को लिखने पढ़ने से मनाही की मुनादी कर दी गई हो, लेकिन टेक्नोलॉजी के इस दौर में क्या सोशल मीडिया पर सवाल करना छोड़ दिया गया? तथ्यों का आईना दिखाने से किसने रोक दिया? आज गांव के बच्चे के पास हाथों में टेक्नोलॉजी है, सुबह से शाम तक अपने सवालों और तथ्यों को सामने जब लाता है, सरकार की घिघी बन जाती है। इन बच्चों ने पत्रकारिता का कोई कोर्स नहीं किया है, बस उसकी ज़िंदगी या उसके घर वालों की ज़िंदगी में सत्ता कोई मुश्किलें खड़ा खड़ी कर देता है तो उसे लगने लगता है सवाल करना चाहिए। कहने का मतलब पत्रकारिता कभी दुकान नहीं हो सकती। पत्रकारिता तो आम जनजीवन को सत्ता से रूबरू कराता है, चाहे सवालों के जरिए या अपने हालात के तथ्यों को सत्ता सत्ता के सामने रखकर। 2022 में जिस आज तक और अंग्रेजी चैनल इंडिया टुडे के प्राइम टाइम के छः शो में, यानी आप अंजना ओम कश्यप का शो ले लीजिए, सुधीर चौधरी का शो ले लीजिए, चित्रा त्रिपाठी का शो ले लीजिए, राजदीप सरदेसाई का शो ले लीजिए, नोटों के चिप वाली एंकर श्वेता सिंह का शो ले लीजिए या राहुल कंवल का शो ले लीजिए या अर्नब गोस्वामी का शो ले लीजिए। यानी हर तेईस मिनट के शो को अमूमन 2022 में छः विज्ञापन स्पॉन्सर कर रहे थे। वह 2023 आते आते तीन विज्ञापनों में सिमट गया है। जिस चैनल को 100 में 60 लोग देखते थे, उसे अब 35 से 37 लोग देख रहे हैं, यानी 40 फीसदी दर्शक निकल पड़े हैं। हालात खराब है। इस हालात को सुधारने या काबू में रखने के लिए मालिक अरुण पुरी ने अपने चैनल के एक कार्यक्रम में साहब से अर्ज करते हैं, गुस्ताखी माफ, साहब आप हमारी दुकान चला दीजिए। साहब सामने बैठे Anchors पत्रकारों की ओर मुखातिब होते होते हैं और फिर माइक संभालते हुए कहते हैं, आज आपकी दुकान हम ही चला देते हैं, चला लेते हैं। चलिए अब दूसरे दुकान दुकानदार रिपब्लिक टीवी नेटवर्क के मालिक अर्नब गोस्वामी की बात करें। इस दुकानदार का और बुरा हाल है। प्राइम टाइम के शो को मुश्किल से एक विज्ञापन से काम चलाना पड़ रहा है। सप्ताह के तीन दिन का प्राइम टाइम का शो बिना विज्ञापन चलाना पड़ रहा है। इस बिगड़े हालात में अर्नब गोस्वामी भी पीएम नरेंद्र मोदी को अपने कार्यक्रम में बुलाते हैं और कहते हैं, प्रधानमंत्री जी आज आपसे रिपब्लिक नेटवर्क वादा करता है, आपकी विजन, आपकी सोच के साथ हमारा नेट, रिपब्लिक नेटवर्क हमेशा खड़ा दिखेगा।
प्रधानमंत्री जी, आज इस मंच से आपसे हम वादा करते हैं कि हमारी भी रिपब्लिक मीडिया नेटवर्क की पूरी लगन से, पूरे कमिटमेंट के साथ आपके विजन के दिशा में हम अपने प्रयास भी जोड़ेंगे। प्रधानमंत्री जी।
कि हमारी जो टैगलाइन है vision of new India, prime minister's concept of new India, उस कंसेप्ट को, उस दर्शन शास्त्र को, उस फिलोसफी को 2024 से पहले आगे बढ़ाने में, ऊंचाइयों तक ले जाने में रूबिका अपना रोल प्ले करेगी, अपना कंट्रीब्यूशन देगी।
जिन नए चैनलों की बुनियाद डाली जा रही है, उसके मालिक संपादक खुले तौर पर घोषणा कर रहे हैं कि हमारा चैनल पीएम मोदी के सोच और राष्ट्रवाद के साथ खड़ा है। आपको बताते चले कि चाहे अरुण पुरी हो या अर्नब गोस्वामी हो, दोनों ने अपने कैरियर की शुरुआत पत्रकारिता से की और एक अरसे तक पत्रकारिता की भी। अरुण पुरी ने अपने इंडिया टुडे मैगजीन की शुरुआत शुरुआत इंदिरा गांधी के इमरजेंसी की घोषणा करने के मात्र पाँच महीने बाद यानी दिसंबर 1975 में की थी। यानी इमरजेंसी के दौर में अरुण पुरी ने पत्रकार होने का मतलब इंदिरा गांधी को समझाया था। आज वह शख्स पत्रकारों के बड़े मजमे में कहता है, गुस्ताखी माफ साहब साहेब आप हमारी दुकान चला दीजिए। और सामने बैठे Anchors ठहाके लगाते हैं और तालियां बजाते हैं और मन मन मुस्कुराते हैं और फिर शाम के अपने प्राइम टाइम के शो में देश का सच बताने सिल्वर स्क्रीन पर नजर आ जाते हैं। और सच उस शख्स का जो सार्वजनिक तौर पर कहता है कि शाहीन बाग आंदोलन में आए लोगों को पहनावे से पहचानिए, नोटबंदी की घोषणा करता है और एंकर ऐतिहासिक और साहसिक पीएम का ताज पहनाते हुए पहले के सारे पीएम को एक कतार में खड़ा कर झटके से भ्रष्टाचारी बताने भ्रष्टाचारी बताने लगता है।
नोटबंदी की कतार में आम आदमी खड़ा रहा, सौ से ज़्यादा लोगों की मौत हो गई, कोई खबर नहीं, कोई सवाल नहीं। जाहिर है, जब एक ही शख्स सबकी दुकान चलाने की घोषणा सिल्वर स्क्रीन पर करता है तो फिर दुकान के अंदर बेचे जाने वाला सामान उसी के पसंद का होता है। सिल्वर स्क्रीन पर दुकानदार के सेल्समैन कितनी ज़ोर से आवाज़ लगाएगा, यह भी दुकान चलाने वाला मालिक ही तय करता है। तभी आप देखते होंगे जितने भी godi media के चैनल्स हैं, चाहे आज तक हो या जी न्यूज़ हो या इंडिया टीवी हो, टाइम्स now हो या नवभारत हो, टीवी एटीन हो या टीवी नाइन नव भारत हो, भारतवर्ष हो, सबकी दुकान एक जैसा ही सामान आपको मिलेगा। पैकेजिंग अलग अलग आकर्षक अंदाज में दिखेगा। एंकर सरीखे सेल्समैन अपने अपने तौर पर अपने अपने अंदाज में चिल्लाता नजर आएगा। जब हम कह रहे हैं कि एक जैसा सामान, तो कहने का मतलब है इन चैनलों पर एक साथ आपको हिंदू मुसलमान दिखेगा, एक साथ हिंदू राष्ट्र दिखेगा, एक साथ गौ हत्या दिखेगा, एक साथ लव जिहाद दिखेगा, एक साथ राहुल गांधी से सवाल पूछता नजर आएगा। यानी चैनल पर जो कंटेंट कंटेंट परोसे जा रहे हैं, सामान परोसे जा रहे हैं, किसी भी godi media के चैनल्स पर भी कोई अलग कंटेंट आपको नहीं दिखेगा। हमारे आपके सरोकार की ज़मीनी तथ्य कहीं नज़र आएंगे ही नहीं। यकीन मानिए, godi media की दुकान बंद होने जा रही है। The Peach Madison advertising agency ने इसी साल यानी 2023 में एक रिपोर्ट सार्वजनिक किया है कि मीडिया में विज्ञापन खर्च होने वाला बजट 2021 की तुलना में 2022 में ज़्यादा खर्च हुआ। यानी जहां 2021 में चौहत्तर हज़ार तीन दो सौ इकतीस करोड़ रुपए खर्च किया गया था, वहीं 2022 में नवासी हज़ार आठ सौ तीन करोड़ रुपए खर्च किए गए, यानी बीस फीसदी ज़्यादा। इस खर्च किए गए बजट में तैंतीस हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए टीवी विज्ञापन पर खर्च हुए। वहीं डिजिटल माध्यम यानी सोशल मीडिया पर तैंतालीस हज़ार छत्तीस करोड़ रुपए खर्च किए गए, मतलब दस एक हज़ार करोड़ ज़्यादा। वहीं एक दूसरी रिपोर्ट के मुताबिक 2024 आते आते न्यूज़ चैनलों के तिरपन फीसदी दर्शक सोशल मीडिया की तरफ रुख कर लेंगे। यानी अभी 35 दर्शक अगर टीवी देख रहे हैं तो 2024 आते आते न्यूज़ चैनल देखने वाले दर्शकों की संख्या सोलह सत्रह रह जाएगी। इस बात से कोई इनकार नहीं कि टेक्नोलॉजी का विस्तार जिस रूप में हुआ, उससे बहत्तर फीसदी लोग न्यूज़ अपने स्मार्टफोन से देख और सुन रहे हैं और समझ भी रहे हैं। टेक्नोलॉजी अपने तरीके से विस्तार करता रहेगा, विस्तार पाता भी रहेगा। जब टेक्नोलॉजी के आश्रय सोशल मीडिया ने अपने जरिए गाँव पंचायतों में अपनी जो मौजूदगी दर्ज कराई, उस मौजूदगी का फायदा उठाते हुए नरेंद्र मोदी सीधे अहमद अहमदाबाद से दिल्ली पहुँच गए। इस बात से न कांग्रेस इनकार कर सकती है, न बीजेपी और न मीडिया कि अगर नरेंद्र मोदी की मौजूदगी देश के दूसरे सूबे में दिखाई दी तो उसकी एक बड़ी वजह सोशल मीडिया भी रही है। लेकिन आज के दौर में godi media के दर्शक अगर खिसक ले रहे हैं तो उसकी वजह टेक्नोलॉजी का विस्तार होना नहीं है, बल्कि तथाकथित मेन स्ट्रीम चैनल्स की गिरती साख की जगह लेती सोशल मीडिया की वह साख है जहाँ हर नागरिक सत्ता से सवाल पूछ रहा है या सवाल पूछ भी नहीं रहा है तो कम से कम अपने मोबाइल से ज़मीनी तथ्य का, फैक्ट का वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर अपलोड तो कर रहा कर दे रहा है और पलक झपकते वह वीडियो वायरल हो जाता है। वायरल होते ही जनता कमेंट के जरिए सवाल पूछने लग जा रही है। फिर सत्ता और सत्ता से जुड़ा अमला उसकी लीपा पोती करने में लग जाता है, या फिर कोई स्ट्रिंगर सरीखा पत्रकार जिले में आए सांसद या मंत्री से अपने माइक आईडी पर सिर्फ दो शब्द कहने के लिए बोलता है और सत्ता की सनक में समाये मंत्री या सांसद उस दो शब्द की बोलने की एवज में उसे नौकरी से निकलवा देने की धमकी देता है और निकलवा भी देता है। लेकिन इससे जितना ज़्यादा नुकसान उस पत्रकारिता संस्थान का होता है जो कहता है कि हम पत्रकारिता करते हैं, और साथ में उस मंत्री का भी हो जा हो जाता है, मगर भास्कर का स्ट्रिंगर सरीखा पत्रकार राशिद हुसैन अपनी साख को बचाने में कामयाब हो जा, हो जाता है। ध्यान दीजिए, भास्कर ने अपनी पोजीशनिंग बदल दी, मतलब मीडिया अपनी पोजीशनिंग बदल दे रहा है, मंत्री अपनी पोजीशनिंग बदल दे रहा है, लेकिन राशिद हुसैन पर अपनी पोजीशनिंग नहीं बदला। पत्रकारिता अपने रूप में ज्यों का त्यों वहीं पे खड़ा है। भास्कर ने अपनी पोजीशनिंग बदल दी यह कहकर कि वह राशिद हुसैन मेरा पत्रकार नहीं है। मंत्री दो शब्द बोलने के एवज में उसे नौकरी से निकलवा देने की धमकी देती है। जनता की नज़र में दोनों की भद पिट गई। भास्कर godi media के शब्द में पिरोए जाने लगा और मंत्री तानाशाह की पैरोकार साबित हो गई।
अगर मेरे क्षेत्र का अपमान करेंगे भैया तो मैं आपके मालिकाना उनको फोन करके कहूंगी, पत्रकार को अधिकार नहीं क्षेत्र की जनता का अपमान करने।
जनता के बीच godi media की साख गिराने कोई मंगल ग्रह से तो आया नहीं, कोई दूसरे उपमहाद्वीप से आया नहीं। जब आप लोकतंत्र को धंधा मानकर जीने लगेंगे तो देश को कंपनी बनने में कितनी देर लगेगी। जब आप पत्रकारिता को झटके में दुकान घोषित कर देंगे तो फिर दर्शक भी ग्राहक बनकर दुकान में बेचे जाने वाले सामान की असली नकली की परख तो करेगा, एक्सपायरी की तारीख देखेगा। दूसरी बात, आप पाठशाला या स्कूल का साइन बोर्ड लगाकर परचून बेचना शुरू कर देंगे तो फिर जनता स्कूल तलाश करते हुए स्कूल खुद खोजेगी तो ज़रूर। खासकर बीते नौ बरस में मेन स्ट्रीम मीडिया ने यही काम किया, पत्रकारिता का साइन बोर्ड लगाकर परचून बेचने लगा। और हकीकत में इस परचून बेचने की दुकान में परचून का धंधा करने वाले बड़े महाजनों के पैसे भी लगे। एक दो चैनल को छोड़ दीजिए तो सभी के सभी चैनल्स अम्बा, अम्बा, अंबानी अडानी द्वारा खरीद लिए गए और जिसे अडानी अंबानी ने नहीं खरीदा वह साहब के दरवाजे पर खुद की बोली लगाने का ऐलान कर रहा है। परचून की इन दुकानों में पत्रकारिता का जो सामान बेचा जा रहा है वह जनता की नज़र में खुद अपनी एक्सपायरी की तारीख का ऐलान भी कर रहा है। मसलन नोटबंदी में नोट बदलवाने गया शख्स घर नहीं लौटा, लेकिन उसकी घर लाश घर लौटी और एंकर टीवी में नोट में लगे चिप की बहस कर रहा कर रहे थे। नोटबंदी पहले क्यों नहीं क्यों नहीं हुआ और अब क्यों हुआ, इसकी बहस कर रहे थे। जाहिर है जनता पर असर की बात झटके में गायब कर दी गई। जीएसटी का संसद से पास होने पर खबर बनाई जा रही थी, सत्ता अनुकूल बहस चलाई जा रही थी, जनता लेकिन गायब थी। जनता से पूछा नहीं गया जीएसटी होता क्या है। पाकिस्तान पर सर्जिकल स्ट्राइक की बहस चलाई जा रही थी, कोई यह नहीं पूछ रहा था कि विश्व गुरु वाले देश में सुरक्षा बलों को हवाई जहाज क्यों नहीं उपलब्ध कराया गया। एक एक झटके में जनता सरीखे सुरक्षा बलों के मौत के सवाल राष्ट्रवाद की बहस में गायब कर दिए गए। सत्ता के राष्ट्रवाद के साथ कदम ताल करते हुए तमाम कैमरे पाकिस्तान की तरफ मोड़ दिए गए। कोविड के दौर को याद कीजिए, बिना तैयारी किए के लॉकडाउन की घोषणा कर दी गई। सड़क के रास्ते घर जा रहे मजदूरों को ट्रक रौंद गया, लेकिन तबलीगी जमात का आसरा लेकर एक तरफा बहस चला दी गई कि कोविड मुसलमान फैला रहे हैं। यानी जनता को बांटते हुए जनता के सरोकार सरोकार को गायब कर देने की कला इस godi media ने ही तो ईजाद किया है। और कहाँ से सीखा है? सत्ता से सीखा है। जाहिर है जनता के सवाल गायब कर दिए गए। 2016 से अब तक सड़कों पर जिस तरीके से भीड़ तंत्र का न्याय तंत्र देखने को मिला, godi media ने भी अपनी बहस में संविधान और सुप्रीम कोर्ट के गाइडलाइन को दरकिनार करते हुए इस भीड़ तंत्र की आवाज़ के साथ खुद को ही खड़ा कर लिया। यानी लोकतंत्र की संवेदनशीलता को झटके में बहुसंख्यकवाद के सामने बौना बना दिया। आपको याद होगा 2019 नागरिकता कानून यानी सीएए, इस नागरिकता कानून के विरोध में शाहीन बाग आंदोलन की शुरुआत शाहीन बाग मोहल्ले की मुस्लिम महिलाओं ने की। देखते देखते आम जनता इस आंदोलन में शामिल होने लगी। फिर यह आंदोलन पूरे भारत में यानी अखिल भारतीय स्तर पर फैल गया। अकेले बिहार में 300 जगहों पर यह आंदोलन देखने को मिला। सुप्रीम कोर्ट और सरकार इस आंदोलन को खत्म नहीं करवा पाई। कोरोना की वजह से लोगों ने आंदोलन वापस ले लिया और सरकार अभी तक इस कानून को लागू नहीं कर पाई। यहाँ तक कि इस कानून का नाम लेने से आज भी घबराती है। इस आंदोलन की सफलता का पूरा का पूरा क्रेडिट या श्रेय कह लीजिए सोशल मीडिया को जाता है। गोदी godi media को इस आंदोलन में आंदोलनकारियों ने घुसने तक नहीं दिया था। godi media तो आंदोलनकारियों के कपड़े की पहचान कर आंदोलनकारियों को देशद्रोही बुला रही थी। इसी तरह 2020 का किसान आंदोलन, जिसमें 700 से ज़्यादा किसानों की जान आंदोलन करते हुए चली गई। यह आंदोलन लगभग एक साल एक साल से ज़्यादा चला और देश के पीएम मोदी को किसानों की मांग को मानते हुए तीन कृषि कानून वापस लेने पड़े, माफ़ी मांगनी पड़ी। godi media तो इस आंदोलन को कभी खाली खालिस्तानियों का तो कभी देशद्रोहियों का आंदोलन कह रही थी। सोशल मीडिया के ज़रिए ज़रिए यह आंदोलन जिस व्यापकता से फैलने लगी, खुद किसान या किसानों के बच्चे वीडियो बनाकर पीएम मोदी से सवाल कर रहे थे, सरकार से सवाल कर रहे थे, सरकार की घिग्गी बन गई थी। सरकार ने ट्विटर के उस वक्त के सीईओ जैक डोर्सी को धमकाना शुरू कर दिया। ट्विटर सोशल मीडिया के एक प्लेटफॉर्म है, सोशल मीडिया का प्लेटफॉर्म है। सरकार को डर किससे लग रहा? सोशल मीडिया से। सरकार ने क्या किया? उस वक्त के ट्विटर के जो सीईओ थे जैक डोर्सी, उसको धमकाना शुरू कर दिया। सरकार के मंत्री ने जैक डोर्सी को कहा, ट्विटर पर किसान आंदोलन के बारे में जो कुछ लिखा जा रहा है, जो भी वीडियो डाला जा रहा है, वैसे अकाउंट को फ़ौरन बंद कीजिए, वरना आपके ऑफिस पर हम छापे मारेंगे। और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने छापा मारा भी, रेड किया भी। जाहिर है जनता पत्रकारिता को देखने, सुनने और समझने के लिए सोशल मीडिया की तरफ मुड़ चुकी है। और आने वाले दिनों में godi media न अपनी साख को वापस ला सकती है, न वह दर्शक जिसे पत्रकारिता का साइन बोर्ड लगाकर परचून की दुकान में तब्दील हो चुके हो चुके चैनलों में खबरों के नाम पर पीएम मोदी का कभी योगा प्रोडक्ट तो कभी नमामि गंगे प्रोडक्ट तो कभी नोटबंदी का प्रोडक्ट बेचा जा रहा था। बहस के नाम पर एक तरफा डायलॉग करना सिखाया गया। झटके में समूचे विपक्ष को देशद्रोही मानने के लिए विवश कर दिया गया। सोशल मीडिया की साख को ऐसे भी समझ सकते हैं कि जब दिल्ली के जंतर मंतर पर महिला पहलवान आंदोलन कर रही थी तो देश का तथाकथित बड़ा चैनल चैनल आज तक महिला पहलवानों की इस आंदोलन के समाप्त होने की खबर चला रहा था और इस खबर का खंडन करने के लिए महिला पहलवानों को सोशल मीडिया का सहारा लेना पड़ा और आंदोलनकारियों ने खंडन करते हुए अपना वीडियो मैसेज जारी किया कि हमारा आंदोलन खत्म नहीं हुआ है, आंदोलन जारी रहेगा। जाहिर है godi media ने जनता के मंच को अपनी सोच से हथियाने में कोई कसर बाकी नहीं छोड़ी, लेकिन बात यहीं खत्म नहीं होती। चलिए, दर्शक ने तो एक बड़ी लकीर खींच दी और सोशल और सोशल मीडिया का रुख कर दिया, लेकिन वही दर्शक अब जनता बनकर godi media के रिपोर्टर्स और Anchors को अपने सवालों में घेरने लगी है। चाहे शाहीन बाग का आंदोलन हो या किसान आंदोलन हो या नोटबंदी हो या महिला पहलवानों का आंदोलन हो, सभी जगह Reporter Anchors घेरे जा रहे हैं। जनता जनता फजीहत कर रही है,
किसानों को आतंकवादी दिखाते हैं लोग। आप हमारे किसानों को आतंकवादी दिखाते हो आप लोग।
लोगों को जो मन में आए वो करिए। यहाँ पर सारा काम किया जा रहा है, इसमें आप लोगों की कोई जरूरत नहीं है। आप।
क्यों डर रहे हैं? जी, you are on the other side of other side of the other side of the views.
तो ये इसी का नाम तो लोकतंत्र है। Brother, इसी का नाम लोकतंत्र है।
लोकतंत्र है तो फिर इसी को भी लोकतंत्र मानिए आपको।
लोकतंत्र में क्या संवाद नहीं होना चाहिए?
ये आवाज को भी लोकतंत्र मानिए, ये आवाज को क्यों दबाया जा रहा है?
तो हम इसीलिए तो आए हैं, इसीलिए तो हम कह रहे हैं अगर लोकतंत्र है तो हमको अंदर जाने दिया जाए।
कहा आप आपको अगर आप एक महीने से पूरी
पर आप क्यों भगा रहे हैं हमको? क्यों भगा रहे हैं? क्यों भगा रहे हैं?
अरे हम आपके बीच में आना चाहते हैं।
जनता फजीहत कर रही है। Field रिपोर्टिंग करना बहुत मुश्किल हो चला है। यूट्यूब या वेबसाइट चैनल्स के रिपोर्टर्स को कोई नहीं रोक रहा, रोक रहा है। उनके पास कोई एक लाख की भी पूंजी नहीं है, दो लाख की भी पूंजी नहीं है, किसी के पास पचास हज़ार की भी पूंजी नहीं है, लेकिन हाथ में माइक आईडी है, फॉलोवर्स है, सब्सक्राइबर्स है, वो पत्रकार है। और पलक झपकते godi media के रिपोर्टर्स की रिपोर्ट सोशल मीडिया पर खारिज होने लगती है जब ये यूट्यूबर्स अपनी रिपोर्ट लगाते हैं, Field की रिपोर्ट लगाते हैं, वेबसाइट चैनल्स के रिपोर्टर्स जब अपनी रिपोर्ट लगाते हैं, godi media के रिपोर्टर्स भाग खड़े होते हैं। जनता थू थू करने लगी है। कुल मिलाकर godi media ने अपनी साख गंवाई, दर्शक गंवाए, कमाई भी गंवाई, Field में रिपोर्टिंग करने का साहस भी खोया। यानी हमें या आपको बिल्कुल इस मुगालते में नहीं रहना चाहिए कि आने वाले वक्त में स्थापित गोदी, स्थापित मीडिया यानी godi media कोई सवाल करेगा, लेकिन अब इतना ज़रूर होने जा रहा है कि आने वाले वक्त में कोई मीडिया तंत्र नहीं होगा। जहां भी इन चैनल्स के रिपोर्टर्स नज़र आए, इन रिपोर्टर्स से आप भी सवाल कीजिए, क्योंकि सवाल करने का हक हर नागरिक को है और यह हक आपको या हमें भारत का संविधान देता है। इस वीडियो को देखिए, मीडिया है लेकिन अब मीडिया तंत्र नहीं है। बहुत बहुत शुक्रिया।